आप सभी का स्वागत है कंपटीशन कम्युनिटी के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर, जहां पर हम लोग अपनी current affairs की National International जो भी महत्वपूर्ण Current Affairs होते हैं इसको हम लोग लगातार देख रहे हैं। और आज 11 अक्टूबर से लेकर 21 अक्टूबर के जितने भी महत्वपूर्ण Current Affairs हैं National International हम देखेंगे। और बिल्कुल परेशान नहीं होना है। हाँ, थोड़ा सा हम लोग वीडियो को आने में थोड़ा डिले हो गया, लेकिन जो भी Current Affairs हमारे प्रीवियस वाले भी हैं जो कि बीच बीच में मिस हो गए वो भी हम लोग यहाँ पर कवर कर लेंगे। तो बिल्कुल निश्चिंत रहें, बिल्कुल आराम से पढ़ें, भले थोड़ा वीडियो लेट हो जाता है लेकिन जब भी आते हैं तो सारे क्वेश्चन हम लोग कवर कर लेते हैं जो अगर बीच के रह भी गए हो। सबसे पहले आज के जो वीडियो के हमको current affairs, fresh current affairs देखने हैं, उसको देखने से पहले लास्ट क्लास के Current Affairs को जल्दी से रिवाइज कर लेते हैं। चलो, तो लास्ट क्लास में हमने क्या देखा था, कौन सा देश वर्ष 2023 में पहली मोटो ग्रैंड प्रिक्स विश्व चैंपियनशिप रेस की मेजबानी करेगा? तो हमने बोला मोटो ग्रैंड प्रिक्स विश्व चैंपियनशिप। मोटो ग्रैंड प्रिक्स क्या है? तो मैंने आपको बताया था कि जो मोटरसाइकिल्स की सबसे बड़ी मोटर बाइक्स की जो रेसिंग होती है वो मोटो ग्रैंड प्रिक्स कहलाती है। और 2023 में भारत के जो बुद्ध इंटरनेशनल सर्किट है जो उत्तर प्रदेश में है, तो यहां पर ऑर्गेनाइज होने वाली बहुत बड़ी बात है। तो बुद्ध इंटरनेशनल सर्किट जिसको जेपी ग्रुप ने बनाया है, तो ये प्राइवेट एक सर्किट है और यहीं पर मोटो जीपी 2023 भारत में आयोजित होगी, ये हमने देख लिया था। चलें, और हमने ये फोटो भी देख ली थी जहां पे योगी साहब जो कि मुख्यमंत्री हैं यूपी के, वो ले रहे हैं, मतलब ये जो पूरा जो डील हो रहा है मोटो जीपी को भारत में करने का वो। चले, वर्ष 2023 में कौन सा देश 15वें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता करेगा? तो हमने बात कर ली थी कि ब्रिक्स यानी ब्राजील, रशिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका। अच्छा, पहला सम्मेलन ब्रिक्स का कब हुआ था? साल 2009 में पहला सम्मेलन ब्रिक्स का हुआ था, साल 2009 में हुआ था। कहां पर हुआ था? रशिया में। और मैंने आप सब बच्चों को यह भी बात बताई है कि जो थर्टींथ एडिशन हुआ है, जो तेरहवां एडिशन हुआ है वो भारत में हुआ। तो जो भारत में थर्टींथ एडिशन हुआ वो 2021 में हुआ और चीन में इसी साल 2022 में फोर्टींथ एडिशन, जो चौदहवां एडिशन था, जो फोर्टींथ एडिशन था वो चीन में हुआ इसी साल 2022। और अगले साल का क्योंकि क्वेश्चन पूछता है 2023 का, तो इसका सही जवाब क्या है, कहां पर होगा? दक्षिण अफ्रीका। दक्षिण अफ्रीका में होगा फिफ्टींथ एडिशन। चलिए, ये भी हमने बात कर ली थी। हाल ही में किसे भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद का महानिदेशक नियुक्त किया गया है? तो हमने नाम देख लिया था डॉक्टर राजीव बहल, इनको ही Indian Council for Medical Research का महानिदेशक नियुक्त किया गया है, डायरेक्टर जनरल नियुक्त किया गया है। आईसीएमआर का मुख्यालय कहां पर है? न्यू दिल्ली में है। ये भी हमने बात कर ली थी। चले नेक्स्ट बात करेंगे हाल ही में जानी मानी शख्सियत। अच्छा, जो बच्चे नए हैं मैं उनको बता दूं ये प्रीवियस क्लास का रिवीजन चल रहा है, क्योंकि कुछ बच्चों को ऐसा भी कभी कभार लगता है कि हम लोग तेज चल रहे हैं। जहां हम लोग रिवीजन करते हैं वहां पर हम लोग थोड़ा पेस बनाते हैं, क्योंकि प्रीवियस वीडियो में हमने इसको बड़ा स्लोली स्लोली आराम से देखा था। तो जो आज का फ्रेश कॉन्टेंट होगा वो निश्चित रूप से स्लो रहेगा, लेकिन रिविजन थोड़ा सा फास्ट ही करना चाहिए, वरना मेन वीडियो के लिए कहां समय बचेगा। चलिए, तो हाल ही में जानी मानी शख्सियत हिलेरी मेंटल का निधन हो गया है। तो हिलेरी मेंटल कौन थी? हिलेरी मेंटल एक लेखिका थी और ये ऐसी पहली महिला थी जिनको दो बार बुकर अवार्ड मिला है। बुकर प्राइज इंग्लिश में कोई किताब या इंग्लिश में ट्रांसलेटेड कोई किताब में मिलता है तो इंटरनेशनल बुकर प्राइज जो है, अगर आपने इंग्लिश में किताब लिखी हो या आपने कोई भी दूसरी भाषा में लिखी हो लेकिन इंग्लिश में उसका ट्रांसलेटेड वर्जन है और बहुत अच्छी किताब है, तो ऐसी स्थिति में मिलता है बुकर प्राइज। और इनको वोल्फ हॉल और ब्रिंग अप दी बॉडीज नाम की दो किताबों के लिए मिला था इंटरनेशनल बुकर प्राइज, ये भी हमने बात कर ली थी। अच्छा, वहां पर मैंने आपको ये भी बताया था कि गीतांजलि श्री जो कि भारत की एक महिला, और उनको भी रेत समाधि जो उन्होंने हिंदी में एक किताब लिखी और उसको ट्रांसलेट किया था डेजी रॉकवेल ने और ट्रांसलेट इंग्लिश में किया, तो इसलिए ये किताब भी एलिजिबल थी बुकर प्राइज के लिए और बहुत शानदार लिखी थी। इसका इंग्लिश वर्जन था रेत समाधि का टूम्ब ऑफ द सैंड, और इनको भी मिला है बुकर प्राइज इसी साल मई 2022 में। मैंने आपको ये भी बात बताई थी गीतांजलि श्री। अच्छा, हाल ही में किस राज्य में देश का पहला हिमस्खलन निगरानी रडार स्थापित किया गया है? हिमस्खलन यानी एवलांच। तो बहुत तेजी से जब हम देखते हैं कि बर्फ नीचे आती है तो उसको एवलांच बोलते हैं, हिमस्खलन बोलते हैं। तो सिक्किम में ये रडार स्थापित किया गया है, मात्र तीन सेकंड के अंदर ही सूचना दे देगा अगर कोई भी एवलांच या फिर अगर हम बात करें भूस्खलन यानी लैंडस्लाइड भी आने वाला है, तो एवलांच हो या लैंडस्लाइड हो, ये दोनों की इंफॉर्मेशन दे देगा। सिक्किम में स्थापित किया है, हमने देख लिया था। बाल विवाह को मिटाने के लिए अलीवा पहल किस राज्य से संबंधित है? अलीवा पहल कहां से संबंधित है? उड़ीसा। अच्छा, प्रीवियस वाले में मैंने शायद टिक नहीं किया तो परेशान नहीं होंगे। तो किस राज्य में देश का हिमस्खलन वाली बात थी? तो सिक्किम में स्थापित किया। चले, हमने बोला किस राज्य से संबंधित है बाल विवाह को मिटाने के लिए अलीवा। अलीवा रजिस्टर असल में ओडिशा में शुरू किए गए हैं और ओडिशा में एक जिला है नयागढ़ जिला, और ये जो नयागढ़ जिला है यहाँ पर आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं ने जो क्षेत्र में जो भी छोटी बच्चियां हैं उनका कब जन्म हुआ, उनकी आधार कार्ड की डिटेल, उनके परिवार की आधार कार्ड की डिटेल सब एक रजिस्टर अलीवा जिसको कह रहे हैं, रजिस्टर का नाम है अलीवा, वहां नोट कर ली। भविष्य में जब भी कहीं बाल विवाह जैसी कोई घटना की सूचना मिलती है, जब प्रशासन वहां पर जाएगा, अधिकारी जाएंगे, तो उनको पूरा मालूम होगा कि हाँ भाई ये लड़की, इसका ये नाम है, इसका ये देखो डेट ऑफ बर्थ है, इसके पेरेंट्स का ये, तो एज पर विवाद नहीं होगा कि लड़की की एज कितनी है, बिल्कुल संस्थान के पास, आ, सरकार के पास पहले से पूरे रिकॉर्ड होंगे, ठीक है ना। चलो, तो ओडिशा इसका सही जवाब है। नेक्स्ट बात करें, रुपया व्यापार के लिए भारतीय रिजर्व बैंक की मंजूरी पाने वाला पहला भारतीय बैंक कौन सा है? यूको है। तो ये भी हमने बात कर ली थी कि असल में रशिया से अभी कोई दुनिया में ज्यादा लोग सामान खरीद नहीं रहे हैं, इसलिए रूस की जो इकोनॉमी है वो नीचे बैठ रही थी। ऐसी स्थिति में भारत जो रूस से वैसे ही कई सामान खरीदता है, तो भारत ने रूस से बोला कि देखो भाई हम तुमसे तेल खरीदेंगे, लेकिन हमारी एक शर्त है कि तुम्हें <clears throat> हमसे जो पेमेंट है वो डॉलर की जगह रुपए में लेनी पड़ेगी। अभी तक हमसे वो पेमेंट किसमें लेता था? डॉलर। इंटरनेशनली डॉलर में ट्रांजेक्शन होते ही हैं, लेकिन हमने रूस को बोला हम तुमसे तेल खरीदेंगे लेकिन रुपया में खरीदेंगे, मतलब हम तुम्हें रुपए देंगे, क्या तुम्हें मंजूर है? रूस से कोई खरीद नहीं रहा था तो रूस ने भी बोला मंजूर है। ऐसी स्थिति में हमने स्पेशल वोस्त्रो अकाउंट बनाए जो यूको बैंक ने बनाए हैं, जहां पर रूस हमसे, हम लोग रूस को पेमेंट देते हैं, रूस हमसे पेमेंट लेता है इन्हीं अकाउंट्स में, जिनको वोस्त्रो अकाउंट बोलते हैं, और रूस यहां पे रुपया में पेमेंट लेता है। चलो, चर्चा में रहा ऑपरेशन मेघ चक्र किससे संबंधित है? ऑपरेशन मेघ चक्र संबंधित है बाल यौन शोषण को रोकने के लिए सीबीआई, तो जो सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन है इसका ये अभियान है ऑपरेशन मेघ चक्र। इस अभियान के अंतर्गत जो भी चाइल्ड पोर्नोग्राफी से रिलेटेड है ना, जो बाल यौन शोषण से रिलेटेड जो भी मटेरियल ऑनलाइन कोई अपलोड करता है, शेयर करता है, डाउनलोड करता है, उनके खिलाफ कार्यवाही की गई ऑपरेशन मेघ चक्र के अंदर। नेक्स्ट बात करें, हाल ही में संपन्न दिलीप ट्रॉफी क्रिकेट टूर्नामेंट 2021-22 का खिताब किसने जीता है? तो हमने बात कर ली, पश्चिमी क्षेत्र ने खिताब जीता है। मैं फिर बोल दूं, जो बच्चे बीच बीच में जुड़ रहे हैं, ये लास्ट क्लास का रिवीजन चल रहा है इसलिए तेज चल रहा है, अभी फ्रेश Current Affairs भी आपके सामने आने वाले हैं, तो परेशान मत होना उसके लिए, है ना। चलो तो देखो हमने क्या बोला, हाँ, हाल ही में संपन्न दिलीप ट्रॉफी क्रिकेट टूर्नामेंट का खिताब किसने जीता है? पश्चिमी क्षेत्र ने जीता है। जो फाइनल था दिलीप ट्रॉफी का, ये क्रिकेट टूर्नामेंट है और इसका जो फाइनल था ये साउथ जोन और वेस्ट जोन में हुआ था, जिसमें वेस्ट जोन पश्चिम जोन जीत गई है। कौन हम देखते हैं कैप्टन थे वेस्ट जोन के अजिंक्य रहाणे, और सर्वश्रेष्ठ प्लेयर का किसको अवार्ड मिला है दिलीप ट्रॉफी में? तो जयदेव उनादकट को मिला है, ये भी वेस्ट जोन के ही हैं। सबसे ज्यादा आज तक दिलीप ट्रॉफी वेस्ट जोन ने ही जीती है। 1961-62 में दिलीप ट्रॉफी को शुरू किया गया था बीसीसीआई द्वारा। चलो नेक्स्ट, हाल ही में जारी बत्तीसवें वैश्विक वित्तीय केंद्र सूचकांक में कौन शीर्ष पर है? बत्तीसवां एडिशन था किसका? ग्लोबल फाइनेंशियल सेंटर इंडेक्स। तो वैश्विक वित्तीय केंद्र सूचकांक, जहां पे ऐसे ऐसे दुनिया के ऐसे केंद्र जहां पर फाइनेंशियल जो हब बने हुए हैं, जहां पर अलग अलग वित्तीय संस्थान आते हैं, तो उनमें न्यूयॉर्क नंबर वन आया। तो इसका सही जवाब क्या है? न्यूयॉर्क। और इंडिया की दो सिटी, एक आपकी दिल्ली, एक आपकी दिल्ली और एक आपकी मुंबई। तो दिल्ली सिक्सटी एट स्पॉट पर थी, जबकि मुंबई कहां पर थी? मुंबई थी सेवेंटी स्पॉट पर, सत्तर नंबर पर थी मुंबई। तो ये भी हमने अच्छे से देख लिया था, ठीक है ना। तो ये वाली बात भी हमने अच्छे से देख ली थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन था, हाल ही में संन्यास की घोषणा करने वाली झूलन गोस्वामी किस खेल से संबंधित है? तो ये क्रिकेट से संबंधित है, ये हमारी बात हो गई थी। ये है झूलन गोस्वामी। और मैंने आपको बताया था कि भारतीय क्रिकेट में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सबसे उम्र दराज क्रिकेटर यही है, है ना, और अभी रिटायर हो गई हैं। अच्छा, सबसे ज्यादा विकेट लेने वाली इंटरनेशनल क्रिकेट में यही है। तो इंटरनेशनल क्रिकेट में सबसे ज्यादा विकेट किसने लिए? इन्होंने ही लिए। ओडीआई में भी सबसे ज्यादा विकेट इन्होंने ही लिए। तो ये सारी बातें मैंने आपको लास्ट क्लास में बताई थी। बहुत इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी झूलन गोस्वामी और निश्चित रूप से एक प्रेरणा स्रोत है। हाल ही में किसे इंडियन न्यूज़पेपर सोसाइटी का अध्यक्ष चुना गया है? तो के राजा प्रसाद रेड्डी साहब को इंडियन न्यूज़पेपर सोसाइटी का अध्यक्ष चुना गया है। ये अलग अलग जो भारत के समाचार पत्र हैं और जो मैगजीन्स हैं उनका एक एसोसिएशन है, और इसका काम क्या होता है कि जो भी सरकार कभी किसी अखबार के खिलाफ कोई कार्रवाई कर रही है तो ये असल में डिफेंड करते हैं। इनका ग्रुप है, न्यूज़पेपर्स वालों का ग्रुप है, ये डिफेंड करते हैं कि सरकार ये गलत किया, मतलब सरकार के खिलाफ भी लिखते हैं अगर वो किसी प्रकार से प्रेस की स्वतंत्रता को कुचलने का प्रयास करती है तो। तो ये है इंडियन न्यूज़पेपर सोसाइटी के राजा प्रसाद रेड्डी अध्यक्ष। हाल ही में किस भारतीय लेखिका को हरमन केस्टर पुरस्कार 2022 दिए जाने की घोषणा की गई है? मीना कंडासामी इनको दी गई है ये घोषणा, मतलब अब तो दे ही दिया गया है, जब हमने बात की थी तब घोषणा की गई थी, अब तो दे ही दिया गया है। अच्छा, ये कौन है मीना कंडासामी? ये क्या करती हैं? ये जातीय भेदभाव को लेकर कविताएं लिखती हैं। तो उच्च वर्ग निम्न वर्ग जो है ना, भारत में जो जाति प्रथा और उसकी बुराइयां और कभी किसी के साथ शोषण हुआ, तो ये पूरी कविताओं के माध्यम से लिखती है और इनको ही जर्मनी में हरमन केस्टर पुरस्कार दो से सम्मानित किया गया। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन था लास्ट क्लास में, जॉर्जिया मेलोनी किस देश की पहली महिला प्रधानमंत्री बनेंगी? तो ये इटली की, इटली की हमने बात कर ली थी कि मुसोलिनी की समर्थक है। मुसोलिनी जो कि खुद डिक्टेटरशिप यानी तानाशाही और फांसीवाद का समर्थक था, तो उसका इन्होंने समर्थन किया, इसलिए पूरी दुनिया में चर्चा में आई। कुछ लोग डर भी रहे कि भाई एक, एक तानाशाह की समर्थक जो महिला है वो बन गई है अब इटली की नेक्स्ट प्रधानमंत्री। आओ, हाल ही में किसे भारत का नया अटॉर्नी जनरल नियुक्त किया गया? तो हमारी बात हो गई थी आर वेंकट रमणी साहब को नियुक्त किया गया है भारत का नया अटॉर्नी जनरल। जो अनुच्छेद छिहत्तर है, आर्टिकल 76 है, वो अटॉर्नी जनरल की बात करता है, ये भी हमको मालूम है। इसके अलावा पहले अटॉर्नी जनरल कौन थे, है ना, तो पहले अटॉर्नी जनरल देश के कौन थे? एम सी सीतलवाड़, उनका भी नाम मैंने बताया था। तो M M C Setalvad, M C Setalvad ये फर्स्ट थे। अच्छा, इनसे पहले कौन था? ये सोलहवें हैं, है ना, सिक्सटीन्थ ये है, फिफ्टींथ कौन था? के के वेणुगोपाल। और एक अक्टूबर 2022 से कौन हो गए? एक अक्टूबर 2022 से वेंकट रमणी साहब हो गए। चले अब 11 से 21 अक्टूबर के Current Affairs को हमको देखना है, फ्रेश Current Affairs को आप थोड़ा स्लो चलेंगे, ठीक है। चलिए पहला क्वेश्चन आज का, किसे बावनवें दादा साहिब फाल्के पुरस्कार दिए जाने की घोषणा की गई? तो किसे मिलेगा फिफ्टी सेकंड दादा साहिब फाल्के पुरस्कार? तो ये मिलेगा आशा पारेख जी को। मैं आप सभी बच्चों को बता दूं, दादा साहिब फाल्के ये रहे, और दादा साहिब फाल्के को भारतीय सिनेमा का पिता बोलते हैं, फादर ऑफ इंडियन सिनेमा बोलते हैं। सर ऐसा क्यों? क्योंकि 1913 में इनके द्वारा एक पिक्चर बनाई गई थी, एक मूवी बनाई गई थी, राजा हरीशचंद्र। कौन सी? राजा हरीशचंद्र। और राजा हरीशचंद्र जो मूवी है वो भारत की सबसे पहली फुल लेंथ मूवी है, इन्होंने ही बनाई है, डायरेक्टर हैं, प्रोड्यूसर हैं, और इसलिए इनको भारतीय सिनेमा का पिता भी बोलते हैं दादा साहेब को। और इनके नाम पे, दादा साहेब फाल्के के नाम पे एक सम्मान दिया जाता है, तो बहुत ही माननीय सम्मान है, बहुत बहुत ज्यादा इसकी रिस्पेक्ट है सिनेमा जगत में। और आशा पारेख जी को दिया गया। आशा पारेख अगर आपने पुरानी पिक्चर देखी हो तो वहां पर भी दिखेंगी। और इसकी शुरुआत दादा साहेब फाल्के पुरस्कार की देखिए, सिनेमा जगत का सबसे बड़ा पुरस्कार, शुरुआत हुई 1969 में। पहला पुरस्कार देविका रानी जी को मिला, पहला पुरस्कार, ये कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आ चुका है, पहला दादा साहिब फाल्के पुरस्कार तो देविका रानी। सम्मान के रूप में 10 लाख रुपए की राशि दी जाती है, राशि भी अच्छी खासी है, और सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय द्वारा दिया जाता है, ठीक है। तो हमने बहुत सारी बातें डिस्कस की। दादा साहेब फाल्के पुरस्कार सिनेमा जगत का सबसे बड़ा पुरस्कार 1969 में शुरू हुआ, देविका रानी जी को सबसे पहले दिया गया, दस लाख रुपए, दस लाख रुपए की इनाम राशि दी जाती है, सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय द्वारा दिया जाता है। अच्छा, जो इक्यावनवां दादा साहेब फाल्के अवार्ड था वो रजनीकांत साहब को दिया गया। असल में ये जो अवार्ड है ये 2019 का था, लेकिन दिया जाता है। अच्छा, एक और बात मैं बता दूं, दादा साहेब फाल्के पुरस्कार में ही होता है कि अगले साल घोषणा की जाती है पिछले साल के अवार्ड की, यानी 2020 में रजनीकांत साहब को देना था दादा साहेब फाल्के पुरस्कार, कौन सा वाला? 2019 वाला। तो प्रीवियस ईयर की घोषणा अगले साल होती है, लेकिन क्योंकि 2020 में कोविड था तो 2020 में रजनीकांत साहब को दिया नहीं जा नहीं नहीं दिया गया, 2021 में इनको दिया गया। तो मैं फिर बोलता हूं, रजनीकांत साहब को दादा साहेब दादा साहेब फाल्के पुरस्कार 2019 मिला है, लेकिन दिया कब गया है? 2021 में दिया गया है। और और दादा साहेब फाल्के पुरस्कार 2020 आशा पारेख जी को दिया गया है, और कब दिया गया है? 2022 में दिया गया है, जो अभी हम चर्चा कर भी रहे हैं। सब चीज डिले हो गई ना। तो 2019 वाला अवार्ड 2021 में दिया गया रजनीकांत साहब को, और 2020 वाला अवार्ड अब आशा पारेख जी को 2022 में दिया जा रहा है। सब कोविड की वजह से डिले हो गया। मुझे उम्मीद है कि यहां तक की पूरी कहानी आपको समझ में आ गई। यह है दादा साहेब फाल्के पुरस्कार। नेक्स्ट बात करें, हाल ही में किस राज्य को मिलेट को बढ़ावा देने के लिए पोषक अनाज अवार्ड 2022 दिया गया है? तो पोषक अनाज अवार्ड 2022 किसको दिया गया? यह दिया गया है छत्तीसगढ़ को। मैं आपको बता दूं, जो मिलेट होते हैं ना, मिलेट यानी मोटा अनाज, जैसे आपने सुना होगा ज्वार बाजरा, लेकिन छत्तीसगढ़ में छत्तीसगढ़ में कोदो और कुटकी, ऐसे और भी राज्य हैं जहां पे कोदो कुटकी खाए जाते हैं बड़ी मात्रा में, छत्तीसगढ़ में भी खाए जाते हैं। और छत्तीसगढ़ ने बहुत ज्यादा काम किया है इनको प्रमोट करने के लिए। मैं आपको बता दूं, छत्तीसगढ़ पहला राज्य है जिसने न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी मिनिमम सपोर्ट प्राइस पर इन मिलेट्स को यानी मोटे अनाजों को खरीदना शुरू किया था। आज बहुत सारे राज्य खरीद रहे हैं। सुनना, मिनिमम सपोर्ट प्राइस क्या होता है? अधिकतर जो राज्य हैं और केंद्र सरकार भी मेनली फोकस करती है कि वो गेहूं और चावल को इस मिनिमम सपोर्ट प्राइस पर किसानों से खरीदे, ताकि एक फिक्स प्राइस जब किसानों को मिलेगा कि उनको मालूम होगा इतना तो मिलना ही है, तो इससे वो डरेंगे नहीं उत्पादन करने में। लेकिन मोटे अनाज का उत्पादन करने में कई किसान डरते भी हैं। लेकिन छत्तीसगढ़ ने क्या किया, सबसे पहले इसको बोला कि नहीं भाई, हम वादा करते हैं हम इतना इसके लिए प्राइस पेमेंट करेंगे ही करेंगे, जिसकी वजह से छत्तीसगढ़ के किसानों ने बड़ी मात्रा में इसका उत्पादन किया और जिसकी वजह से छत्तीसगढ़ में मिलेट यानी मोटा अनाज का बहुत अच्छा उत्पादन हुआ है। मैं आपको बता दूं, ये एक इसलिए अच्छी पहल है, इसके दो कारण मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहली बात, ये गरीब किसान जो होते हैं, जो सिंचाई व्यवस्था उपलब्ध नहीं करवा पाते, तो वो उगाते हैं मोटा अनाज। देखो क्या होता है, जो चावल होता है, है ना, चावल को उगाने के लिए बहुत पानी चाहिए होता है, तो गरीब किसान चावल को उगाने में दस बार सोचेगा, लेकिन ये कम वर्षा में कम पानी में भी उग जाता है मोटा अनाज, जैसे कि आपका कोदो, कुटकी, रागी, ज्वार, बाजरा भी कम पानी में उग जाते हैं। इसलिए किसान जो सिंचाई व्यवस्था उपलब्ध नहीं कर सकते अपने पास, वो लोग क्या करते हैं, वो इसको उगाते हैं और एक तो उनका फायदा हो गया, दूसरा ये जो कोदो है इसमें प्रोटीन की मात्रा बहुत होती है, फाइबर की मात्रा बहुत होती है और ये बहुत आसानी से पच जाता है और इससे वेट लॉस भी होता है। कुल मिला के डबल बेनिफिट है, आम लोग जो खा रहे हैं उनके लिए भी बेनिफिट है और किसान के लिए भी बेनिफिट है, इसलिए छत्तीसगढ़ राज्य की पहल अच्छी मानी गई। ठीक है, तो इसलिए उसको पोषक अनाज अवार्ड 2022 दिया गया है। कारण मैंने आपको सारे बता दी, सारी चीजें भी मैंने बता दी। नेक्स्ट बात करेंगे, आइए किस राज्य ने राख का उपयोग करके गेंडों के लिए अबोर्ड ऑफ द यूनिकॉर्न नाम से एक स्मारक बनाया है? Abode of the unicorn, abode मतलब होता है निवास स्थान, है ना। तो निवास स्थान अगर मैं बात करूं तो ये एक इंग्लिश का वर्ड है अबोर्ड, यहां पर मैंने लिख दिया है ये एक इंग्लिश का वर्ड है अबोर्ड और इसका हिंदी में मतलब होता है निवास स्थान। यूनिकॉर्न यानी सिंगल, सिंगल हॉर्न वाला, है ना। तो जो गेंडा होता है ना, गेंडा, तो एक सींग वाला गेंडा की यहां पर बात हो रही है। और देखो जो असम है, असम वहां पर मौजूद है काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान, अगर आपको मालूम हो तो काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान तो फेमस ही है एक सींग वाले गेंडे के लिए, एक सींग वाले राइनोसोरस के लिए। और वहां पर क्या किया गया, बहुत सारे शिकारियों द्वारा बहुत सारे गेंडों को मार के उनका जो हॉर्न है, जो सींग है, उसको लिया गया और उसकी वो तस्करी कर रहे थे। और जब वो पकड़ा गए तो जो विभाग है, जब उसने पकड़ा इनको तो उनको तो सजा मिली रही है लोगों को, लेकिन जो सींग पकड़े गए अब उनका क्या करें, ऐसे छोड़ नहीं सकते क्योंकि ये करोड़ों का आइटम है, अब बाहर स्मगलिंग होती है। तो फिर क्या किया, इसको जला दिया गया, जला के जो राख मिली उससे स्मारक बनाया गया है, असम में बनाया गया है। ठीक है, चलो तो आगे की बात करते हैं इसमें। तो असम इसका आंसर है, असम में यह स्मारक बनाया गया जो मैंने आपको दिखाया, असम काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान। मैं आपको बता दूं काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान 1985 में यूनेस्को एक इसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट यानी विश्व धरोहर स्थल भी डिक्लेयर करेगा। कब डिक्लेयर करेगा? 1985 में डिक्लेयर करेगा। राख से तीन बेजान गेंडे इन्होंने बनाए जो स्मारक में हमने देखे। शिकारियों से प्राप्त गेंडों की सींग को जलाकर उसकी राख से स्मारक बनाए। सोचो 2400 से अधिक मिली थी यहां पर से सींगें, है ना। और यही शिकारियों की वजह से ये स्थिति है। मैं आपको बता दूं 1980 के दशक में असम में पांच ऐसे क्षेत्र थे जहां पर बहुत बड़ी संख्या में गेंडे मिलते थे। आज ये सिमटकर केवल तीन क्षेत्रों में ही मिलते हैं, दो से विलुप्त हो गए ऐसे ही शिकारियों की वजह से। स्मारक को क्या बोलते हैं? अबोर्ड ऑफ द यूनिकॉर्न. यह स्मारक गेंडों के संरक्षण का प्रतीक होगा। अच्छा, 22 सितंबर को विश्व गेंडा दिवस भी मनाया जाता है, 22 सितंबर को। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर आएंगे। हाल ही में किसे कर्मचारी राज्य बीमा निगम एसिक का महानिर्देशक नियुक्त किया गया है? तो एसिक का महानिर्देशक किसे नियुक्त किया गया है? राजेंद्र कुमार साहब को नियुक्त किया गया है। एसिक जिसका फुल फॉर्म है एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन यानी कर्मचारी राज्य बीमा निगम। इसकी बात करें तो राजेंद्र कुमार साहब इसके महानिर्देशक के रूप में नियुक्त किए गए। एसिक का काम क्या होता है मैं आपको बता दूं। क्या होता है कि जो रजिस्टर्ड कंपनीज होती हैं एसिक में, तो एसिक का यह काम है कि कंपनी यानी एम्प्लॉयर यानी जिसने नियुक्ति दी है, जो मालिक है, वो मालिक नियमित रूप से अपने कर्मचारियों का इंश्योरेंस हमको भेज रहा है कि मतलब पैसे के फॉर्म में कटवा रहा है कि नहीं। तो एसिक, एसिक का ये काम है कि वो देखे कि एम्प्लॉयर यानी मालिक फिक्स वो हर एम्प्लॉय का जो हिस्सा है इंश्योरेंस का वो पेमेंट कर रहा है एसिक के पास। तो ये पेमेंट एसिक रिसीव करता है इंश्योरेंस का, बीमा का। और जब वो कर्मचारी कभी मान लो कुछ ऐसी दुर्घटना घटती है, है ना, कोई एक्सीडेंट हो गया, दुर्घटना हो गया, कर्म जो आपका कार्यस्थल है वहां पर, कार्यस्थल पर अगर किसी एम्प्लॉय की दुर्घटना हो गई या कोई मान लो मृत्यु ही हो जाती है, ऐसी स्थिति में एसिक फिर, क्योंकि एसिक ने बीमा लिया है तो भाई फिर वो पेमेंट करता है, कॉम्पनसेशन देता है। तो एसिक के दो काम है। एसिक का पहला काम क्या है कि जो मालिक है वो पेमेंट दे रहा है, ये देखो। और दूसरा, अगर कोई कार्यस्थल पर, वर्क प्लेस पर कोई कर्मचारी की मृत्यु हो जाती है या कोई दुर्घटना में कुछ भी इंजरी हो गई, लग गई, तो भाई उसको तब भी कॉम्पनसेशन दिया जाएगा। और इसकी स्थापना उन्नीस सौ बावन में कानपुर में हुई थी, लेकिन आज एसिक का मुख्यालय दिल्ली में है। तो आज मुख्यालय कहां पर है? आज मुख्यालय एसिक का कहां पर है? आज इसका मुख्यालय कहां पर है? दिल्ली में। चलो नेक्स्ट बात करेंगे। हाल ही में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कहां पर integrated cryogenic engine manufacturing facility का उद्घाटन किया है? क्या बोला मैंने? Integrated cryogenic engine manufacturing facility. मैं आपको बता दूं, जो क्रायोजेनिक इंजन होते हैं, ये बेंगलुरु में स्थापित किया। जो क्रायोजेनिक इंजन होते हैं, ये बहुत कम देशों के पास ये तकनीक है कि क्रायोजेनिक इंजन बना दें। एक समय था जब हमारे पास ये तकनीक नहीं थी, तो हम लोग अमेरिका और रूस से बोलते थे प्लीज हमको दे दो, हमें हमारे स्पेसक्राफ्ट को, स्पेसक्राफ्ट में क्या होता है, स्पेसक्राफ्ट में लास्ट स्टेज में अगर आपको बहुत ज्यादा लोड लेके जाना है तो आपको क्रायोजेनिक इंजन लगेंगे। तो बहुत दूरी के मिशन करने, बहुत ज्यादा लोड लेके जाना है तो क्रायोजेनिक इंजन अक्सर इन जगहों पे स्पेसक्राफ्ट में लगते हैं। हमारे पास था नहीं, हम लोग इनसे हाथ जोड़ते थे, इन्होंने हमें धिक्कार दिया, मना कर दिया। और तब भारत ने निर्धारित किया कि हम अपना खुद का क्रायोजेनिक इंजन बनाएंगे। और इसको बनाना इसलिए बड़ा मुश्किल और बड़ा टेक्निकल काम होता है, इसलिए बड़े कम देशों के पास ही तकनीक है, क्योंकि बहुत ज्यादा कम तापमान पे इसमें गैसेस को स्टोर करना पड़ता है। और ये जो गैसेस होती हैं, जब ये इंजन काम भी करता है तो minus one fifty degree, minus one fifty degree Celsius या इससे भी कम पर काम करता है। और इसलिए इसको बनाने की तकनीक हर देश के पास नहीं। इतने कम तापमान में कैसे चलाओगे आप, ये बड़ा मुश्किल काम होता है, इसलिए हर किसी के पास नहीं है। लेकिन अब तो भारत के पास खैर ये तकनीक है और बेंगलुरु में अभी integrated cryogenic engine manufacturing facility स्थापित की है। इसमें क्या होगा, संपूर्ण जो इंजन का निर्माण है, बॉडी का निर्माण है, एक ही छत के नीचे होगा। यानी इंजन भी वहीं बनेगा, बॉडी भी वहीं बनेगी, जो फ्यूल यानी जो ईंधन है वो भी वहीं पर बनाया जाए, बना मतलब ईंधन नहीं बनाएंगे, ईंधन जहां रखते हैं तो जो फ्यूल बॉडी होती है उसको भी वहीं पर बनाया जाएगा। बनाने में इसको, इस पूरी फैसिलिटी को, इस पूरे संस्थान को बनाने में दो सौ आठ करोड़ रुपए की लागत लगी है। बेंगलुरु आपको याद रखना है। नेक्स्ट बात करें, हाल ही में टाटा स्टील ने कहां पर कदमा जैव विविधता पार्क का उद्घाटन किया है? तो कहां पर किया है? जमशेदपुर। आपको मालूम है टिस्को, आपने सुना होगा टाटा आयरन स्टील कंपनी, तो ये भी टिस्को जो है जमशेदपुर में ही आई थी, है ना। इसके बारे में थोड़ी चर्चा करें। टाटा स्टील पहली देश की ऐसी कंपनी है जिन्होंने एक प्रण लिया, इनका एक प्रण है नो नेट बायोडाइवर्सिटी लॉस। मैं पढ़ देता हूं आपको, मैं फिर बोलता हूं, नो नेट बायोडाइवर्सिटी लॉस। इसका मतलब है कि टाटा स्टील कह रहा है कि हम लोग अगर कभी कुछ ऐसा काम करते हैं, टाटा स्टील कह रहा है कि हम लोग अगर कभी कुछ ऐसा काम करते हैं जिससे पर्यावरण को कुछ नुकसान पहुंचा है, तो हम फिर उसको बैलेंस करने के लिए कुछ ऐसा भी काम करेंगे जिससे पर्यावरण को उतना ही फायदा मिले। यानी कि नेट बायोडाइवर्सिटी लॉस नहीं होना चाहिए, यानी प्रकृति को नेट जीरो नुकसान हम पहुंचाए। कहने का मतलब है अगर टाटा स्टील ने मान लो फैक्ट्री में कुछ ऐसा चीजें बना रहे हैं जिसकी वजह से कार्बन उत्सर्जन हुआ, कार्बन एमिशन हुआ, तो ये क्या करेंगे, उसको बैलेंस करने के लिए उतने पेड़ लगाएंगे जिससे कि वो कार्बन वापस खिंच सके, यानी बैलेंस करेंगे।
अगर टाटा स्टील ने कुछ ऐसा किया है कि जिनसे नदियों में इनको कुछ वेस्ट वाटर, बेकार पानी जो इंडस्ट्री से निकला है, फैक्ट्री से निकला है, वो छोड़ना पड़ा नदियों में, तो ये उतना ही ज्यादा तालाब बनाएंगे या रेन वाटर हार्वेस्टिंग करेंगे, यानी जो वर्षा का पानी होता है उसको संरक्षित करेंगे, मतलब बैलेंस करने का प्रयास रहेगा हमेशा। तो इन्होंने ही कदमा ये बायोस्फीयर जो बनाया है, पार्क बनाया है, और यहां पर हम देखते हैं ये पार्क 13.5 एकड़ में बना है और 5650 पेड़ लगाए गए। इसमें योगा सेंटर, पक्षियों के लिए विशेष स्थान, तालाब वगैरह बनवाए गए हैं ना। तो ये हमने पूरी बात कर ली जमशेदपुर में टाटा स्टील कंपनी द्वारा कदमा बायो बायोडाइवर्सिटी पार्क बनाया गया। नेक्स्ट बात करें, हाल ही में भारत की तरफ से किसने संयुक्त समुद्री बल के वार्षिक प्रशिक्षण अभ्यास operation southern readiness, operation southern readiness readiness में भागीदारी की है। मैं आपको बता दूं, ये जो ऑपरेशन सदर्न रेडीनेस है, असल में ये कंबाइंड मैरीटाइम फोर्सेस, जिनको हम लोग बोलते हैं सीएमएफ, ये उनका एक अभ्यास था। कंबाइंड मैरीटाइम फोर्सेस मैं आपको बता देता हूं क्या होता है। असल में कंबाइंड मैरीटाइम फोर्सेस अलग-अलग जो देश हैं उनका एक संगठन है। इनका जो मुख्यालय है वो बहरीन का जो कैपिटल है मनामा, वहां पर मुख्यालय है, लेकिन इसकी कमांड किसके पास है? अमेरिका के पास है। और भारत आज तक सीएमएफ का मेंबर नहीं है। इस सीएमएफ में अभी 34 सदस्य देश हैं, भारत इसका फुल टाइम मेंबर नहीं है। लेकिन इसी साल 2022 में भारत ने घोषणा की है कि हम इसके एसोसिएट मेंबर बन जाएंगे। अभी भी पूर्ण रूप से मेंबर नहीं बनेंगे, एसोसिएट मेंबर बनेंगे। और उसको ही अपनी कमिटमेंट को और आगे बढ़ाते हुए अभी भारत ने हाल ही में आईएनएस सुनैना नाम का जहाज इस अभ्यास में भेजा था। मैं फिर बताता हूं, कंबाइंड मैरीटाइम फोर्स में 34 देश शामिल हैं और इन 34 देशों की बात करें तो भारत नहीं है, लेकिन भारत ने बोला है कि भविष्य में वो इससे जुड़ेगा और इसलिए भारत ने आईएनएस सुनैना को भेज दिया है और इस अभ्यास में हिस्सा लेने के लिए। यह अभ्यास किया जाता है अंतरराष्ट्रीय आतंकवाद तथा समुद्री डकैतों के खिलाफ। ठीक है, तो ये मैंने आपको पूरी बात बता दी। और कौन कमांड करता है? अमेरिका कमांड करता है इस पूरे अभ्यास को हर बार, और नाम है ऑपरेशन सदर्न रेडीनेस। क्या नाम है? Operation southern readiness, southern readiness, है ना। तो ये हमने पूरी बात कर ली। चलो ये पूरी बात हमने देख ली। चलो अब हम लोग नेक्स्ट चीज पर आते हैं। नेक्स्ट चीज देखो क्या है, नेक्स्ट चीज, अच्छा ये कहां पर हुआ था? ये ऑपरेशन सदर्न रेडीनेस अभी कहां पर हुआ था? सेचेल्स में हुआ था। अगर आपको सेचेल्स के बारे में नहीं मालूम तो ये है अफ्रीका, अफ्रीका का महाद्वीप, और ये जो सेचेल्स है ये भी इसका ही हिस्सा है, अफ्रीका महाद्वीप का ही हिस्सा है, मतलब अफ्रीका में ही राजनीतिक रूप से सेचेल्स आता है, ठीक है ना। तो यहीं पर अभी अभ्यास हुआ था, जबकि मुख्यालय कहां है? मनामा बहरीन में सीएमएफ का मुख्यालय है। अभी अभ्यास कहां हुआ? सदर्न रेडीनेस, ये सेशल्स में हुआ, और सेशल्स में भारत ने क्या भेजा? आईएनएस सुनैना। नेक्स्ट बात करें, हाल ही में सऊदी अरब का नया प्रधानमंत्री किसे बनाया गया है? मैं आपको बता दूं, सऊदी अरब में एक होता है राजा और प्रधानमंत्री। सुनना, अभी तक 2015 से 2015 से सऊदी अरब में राजा और प्रधानमंत्री का पद एक ही व्यक्ति के पास था, जिनका नाम था सलमान बिन अब्दुल अजीज। क्या नाम था? सलमान बिन अब्दुल अजीज। मैं आपको दिखा देता हूं, ये है, ये है सलमान बिन अब्दुल अजीज, ये व्यक्ति। लेकिन इनकी उम्र कितनी है? छियासी वर्ष इनकी उम्र है। ये राजा और प्रधानमंत्री सऊदी अरब के दोनों थे। अब इनने 2022 में क्या किया, अब इनको दिख भी रहा भाई एज इतनी ज्यादा हो गई है, है ना, कभी भी मृत्यु भी हो सकती है। ऐसी स्थिति में इन्होंने अपने बेटे, अपने बेटे मोहम्मद बिन सलमान, इनको शॉर्ट में हम लोग बोलते हैं एमबीएस, दुनिया में ये एमबीएस नाम से ही फेमस, मोहम्मद बिन सलमान को प्रधानमंत्री बना दिया। राजा अभी भी ये खुद है, प्रधानमंत्री इनको बना दिया। और ये क्लियर कट इंडिकेशन है कि अब इनको कभी कुछ हो भी जाता है तो भैया ये जो व्यक्ति है प्रधानमंत्री, यही नया राजा है। तो मोहम्मद बिन सलमान अगले राजा होंगे। अभी राजा कौन है? अभी राजा है सलमान बिन अब्दुल अजीज, है ना। चले, तो ये हमने पूरी बात देख ली, है ना। तो सलमान बिन अब्दुल अजीज 2015 से 22 तक प्रधानमंत्री रहे, राजा भी रहे, और अब केवल राजा है, प्रधानमंत्री मोहम्मद बिन सलमान हो गए। सऊदी अरब दुनिया का सबसे बड़ा तेल निर्यातक देश भी है, यह भी दिमाग में रखिएगा। चलो भाई आगे की बात करते हैं। हाल ही में भारत सरकार ने किसे चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ के रूप में नियुक्त किया, है ना। तो इसको मैंने सही टिक कर दिया। तो lieutenant general Anil Chauhan, lieutenant general Anil Chauhan साहब जो हैं ये हैं अब नए चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ, ठीक है। अच्छा, अब मैं आपको संरचना बता देता हूं वापस, हमारा जो रक्षा है पूरा जो स्ट्रक्चर उसका क्या है। तो जो आर्मी के हेड है वो है मनोज पांडे, आर्मी के हेड है मनोज पांडे। जो एयरफोर्स के हेड है वो है वी आर चौधरी. तो मनोज पांडे आर्मी के हेड और एयरफोर्स के हेड है वी आर चौधरी. और जो नेवल स्टाफ है, जो नौसेना है, उसके हेड है आर हरि कुमार। अब समस्या पहले ये थी कि इन तीनों में से ही कोई व्यक्ति हेड बनता था चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी का। तो पहले कमेटी होती थी जिसको बोलते हैं चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी, उसका इन तीनों में से रोटेशनल बेसिस पर कोई हेड बनता था। मतलब कुछ समय आर्मी के बन गए हेड, फिर इन तीनों का हेड कुछ समय ये एयरफोर्स वाले हो जाते थे, फिर इन तीनों का इनके बाद कोई नेवी वाला जो समय का हेड है फिर वो हेड हो जाता था रोटेशन बेसिस पर। लेकिन युद्ध के स्तर पर हम लोग ऐसा कुछ पसंद नहीं करते कि भाई व्यक्ति चेंज हो रहे हो या फिर किससे आदेश आएगा, कौन किसको मानेगा, ये बात क्लियर नहीं थी। इसलिए हमने एक नया पोस्ट बनाया 2019 में, नया पद बनाया चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ। और पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ कौन थे? जनरल बिपिन रावत, जिनकी बड़ी दुखद मृत्यु हो गई। आपको मालूम होगा तमिलनाडु में कुन्नूर, जो तमिलनाडु में कुन्नूर, उसे के पास हम देखते हैं कि एक हेलीकॉप्टर क्रैश में उनकी, उनकी पत्नी की और भी 11 लोगों की मृत्यु हो गई थी। तो जनरल बिपिन रावत साहब पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ थे, और दूसरे कौन है? तो जनरल अनिल चौहान दूसरे चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ है। तो ये मैंने आपको बात बता दी। एक्स्ट्रा फैक्ट देखते हैं, चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ में पद आया। अच्छा, कौन सी समिति, कौन सी समिति के कहने पर यह पद बनाया गया? तो डी बी शेकातकर, ये खुद लेफ्टिनेंट जनरल हैं, इनकी समिति की ये अध्यक्ष थे उस समिति के, इन्होंने ही कहा कि पद बनाओ, तब 2019 में पद बना। और पहले सीडीएस कौन थे, पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ कौन थे? बिपिन रावत साहब। निधन तमिलनाडु में कुन्नूर में हो गया। अच्छा, दूसरे कौन है? लेफ्टिनेंट जनरल अनिल चौहान। ये मैंने बात आप सभी बच्चों को बता दी। चलो आगे की कहानी देखते हैं। हाल ही में कौन सा राज्य जनजातियों का विश्वकोश जारी करने वाला पहला राज्य बन गया? देखो, विश्वकोश यानी एनसाइक्लोपीडिया, और जनजातियों का विश्वकोश बनाना क्यों जरूरी है? असल में जनजातियों के पास बहुत ज्यादा सालों से जो उनने ज्ञान उनके पास मौजूद है, जो सदियों से उनकी अनूठी परंपराएं हैं, उनको एक जगह पर लिखना जरूरी है, वरना समय के साथ ये विलुप्त हो जाएंगी। और कई कई राज, कई कई बीमारियों के राज भी इनकी परंपराओं में, इनके ज्ञान में छुपे हुए हैं। दूसरा, कोई भी प्रशासनिक अधिकारी अगर मान लो उसको जानना है उस क्षेत्र के बारे में, तो सबसे अच्छा है उनकी परंपराओं को जानना। बिना परंपराओं को जाने उन पर नीतियां अगर बनाओगे तो गलत है। तो कहने का मतलब है उन पर कोई रिसर्च करना है तो एनसाइक्लोपीडिया काम आएगी, अगर आपको कोई उन पर नीति बनानी है तो एनसाइक्लोपीडिया काम आएगी। तो ये है इस एनसाइक्लोपीडिया के अलग अलग फायदे। और उड़ीसा ने बनाया है तो जनजातियों का अड़तीस सौ पन्नों का विश्वकोश यानी एनसाइक्लोपीडिया, जनजातियों का संस्कृति, रहन सहन, खान पान, वेशभूषा के बारे में पूरी बात होगी। किसने लॉन्च किया है? तो जो उड़ीसा के सीएम है नवीन पटनायक साहब, उनने आप देख भी सकते हैं ना। चलो, हाल ही में किस देश की Samantha Cristoforetti international space station की कमान संभालने वाली पहली यूरोपीय महिला बन गई? तो इटली की है ये, ये कहाँ की है? इटली की है। इनके बारे में बात कर लेते हैं, अंतरराष्ट्रीय स्पेस स्टेशन की बात कर लेते हैं। तो जो अंतरराष्ट्रीय स्पेस स्टेशन है ये 1998 में भेजा गया था, ये आप देख सकते हो। यहां पर क्या किया जाता है? यहां पर रिसर्च की जाती है, यहां पर रिसर्च की जाती है जो अंतरिक्ष का जो पर्यावरण है उसमें। मैं आपको बता दूं, अलग अलग स्पेसक्राफ्ट और इक्विपमेंट्स जिनको लॉन्ग मिशन में, लंबे मिशन में भेजना भी है अंतरिक्ष में, तो उनको यहां पर पहले रिसर्च कर ली जाती है कि वो किस प्रकार काम कर रहे हैं, उन पर एक्सपेरिमेंट कर लिए जाते हैं। आज तक दो सौ इक्यावन टूरिस्ट, आज तक 20 देशों के दो सौ इक्यावन एस्ट्रोनॉट और स्पेस टूरिस्ट अलग अलग लोग यहां पे जा चुके हैं। एस्ट्रोनॉट और स्पेस टूरिस्ट दो सौ इक्यावन बीस अलग अलग देशों के यहां पे जा चुके हैं, ठीक है। इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन मतलब अगर आपके पास बहुत पैसा है भैया, आप यहाँ की टिकट भी ले सकते हो, इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में जाके घूम सकते हो। हुआ। और ये इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन बहुराष्ट्रीय सहयोगी परियोजना है। अमेरिका, रूस, जापान, यूरोप और कनाडा ने मिल में मिलके इसमें पैसा लगाया है। लेकिन रूस पर जो यूक्रेन की जो पूरी घटना है, रूस ने उस पर हमला किया, उसके बाद रूस पर बहुत सारे प्रतिबंध लगे। तो रूस ने ये धमकी दी है कि हम अंतर्राष्ट्रीय स्पेस स्टेशन को फंडिंग नहीं देंगे, तो हो सकता है रूस विड्रॉ कर ले अपनी फंडिंग। देखते हैं क्या होता है। स्थापना इसकी हुई थी 1998 में, और अभी इसका नेतृत्व कौन संभालेगी भाई? हर जगह का कोई नेता होता है कि भाई वहां के अब जो भी ऑर्डर होंगे फॉलो करने पड़ेंगे। तो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन की अब हेड कौन है? तो समांथा क्रिस्टोफोरेटी जो इटली की है। यही क्वेश्चन का सही जवाब भी है। चलो नेक्स्ट, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहां पर दुनिया के पहले सीएनजी टर्मिनल का शिलान्यास रखा है? तो ये भावनगर गुजरात में रखा है।
मैं आपको बता दूं, ये भावनगर गुजरात में जो सीएनजी टर्मिनल है क्या होने वाला है, जैसे मान लो कोई भी सीएनजी कंप्रेस्ड नेचुरल गैस जिसको बोलते हैं, तो ये जो संपीड़ित प्राकृतिक गैस है इसमें मुख्य रूप से मीथेन होता है, और ये गैस जैसे ही आएगी भावनगर में तो जो ये टर्मिनल बनाया जा रहा है ना, तो यहां पर इस गैस को उतारा जाएगा, फिर इस गैस को पाइपलाइन के माध्यम से आसपास के जो भी औद्योगिक क्षेत्र हैं अलग अलग उद्योगों के पास भेजा जाएगा। तो ये दुनिया का पहला सीएनजी टर्मिनल है, ना सिर्फ भारत का, दुनिया का पहला सीएनजी टर्मिनल है भावनगर गुजरात में बनने वाला है, ठीक है ना। तो देख लेते हैं दुनिया का पहला सीएनजी टर्मिनल भावनगर गुजरात है ना। सीएनजी का परिवहन में भी इस्तेमाल होता है और अलग अलग उद्योगों में भी इस्तेमाल होता है। मुख्य रूप से मीथेन गैस होती है आपकी सीएनजी, आपको मालूम होगा। और घर में जो इस्तेमाल होती है वो कौन सी होती है, जो घर में जो हम लोग खाना बनाते हैं तो वो एलपीजी होती है। नेक्स्ट बात करें, हाल ही में जयंती पटनायक का निधन हो गया, वे कौन थी? तो जो जयंती पटनायक है वो राजनेता थी और जो राष्ट्रीय महिला आयोग है उसकी पहली अध्यक्ष, तो सबसे पहली अध्यक्ष राष्ट्रीय महिला आयोग की कौन थी? तो यही थी जयंती पटनायक। इनका नाम तो वैसे भी आ सकता है कि भाई राष्ट्रीय महिला आयोग की पहली अध्यक्ष वैसे भी आ सकता है, और Current Affairs में इसलिए क्योंकि अभी अभी निधन हुआ है। मैं आपको ये भी बता दूं ये लोकसभा की सदस्य भी रह चुकी है। अच्छा, जो आपका जो आपका राष्ट्रीय महिला जो राष्ट्रीय महिला जो नेशनल कमीशन फॉर वुमेन है ना, तो ये जो आपका है तो ये 1992 में स्थापित हुआ था। तो ये 1992 में स्थापित हुआ था। राजनेता हैं ये जयंती पटनायक, ओडिशा से हैं, है ना। बीजू पटनायक, नवीन पटनायक, तो ऐसे भी याद रख सकते हैं आप, अभी हमने नवीन पटनायक साहब का भी नाम देखा था। तो राष्ट्रीय महिला आयोग की पहली अध्यक्ष भी हैं, लोकसभा सदस्य भी रह चुकी हैं और उन्नीस सौ बयानवे में राष्ट्रीय महिला आयोग बना था 1992 में। नेक्स्ट बात करें, हाल ही में किस देश के जुरोंग रोवर को मंगल ग्रह पर अरबों साल पहले आई बाढ़ के सबूत मिले? देखो, हमने एक मिशन भेजा था मंगल पर, मंगलयान 2013 में, सतीश धवन स्पेस सेंटर आंध्र प्रदेश, वहां से इसको लॉन्च किया था 2013 में। और और मैं ये भी बता दूं PSLV C25 rocket के माध्यम से भेजा गया था। लेकिन जो हमारा मंगलयान मिशन था उसमें जो ये रॉकेट था, फिर आगे उसकी जो आगे कहानी थी उसने आगे अपना जो भेज दी थी चीजें, वहां पे वो जाने के बाद मार्स का जो ऑर्बिट है वहां पर घूम रही थी। कोई भी ऐसा रोवर हमने नहीं भेजा था, हमने कोई रोवर नहीं भेजा। रोवर का मतलब होता है कि एक ऐसा इक्विपमेंट जो मार्स की धरती, मार्स की जमीन पर उतरे और वहां पर रिसर्च करे, हमने ऐसी कोई चीज नहीं भेजी थी, तो हमने रोवर नहीं भेजा। रोवर क्या होता है कि जैसे मार्स की धरती पर उतर के अगर आप कोई रिसर्च कर रहे हो या कोई भी जो प्लेनेट है कहीं पर भी आप उसकी जमीन पर उतर रहे हो और फिर जो मूवमेंट कर रहा है वो मशीन, उसको हम लोग रोवर कहते हैं। लेकिन ऐसा तो भारत ने नहीं भेजा। लेकिन आज तक ऐसे रोवर मार्स पर केवल दो देश अभी तक भेज चुके थे, और एक है आपका अमेरिका, एक है सोवियत संघ। तो अमेरिका और सोवियत संघ अभी तक बस ऐसे दो थे जिन्होंने मार्स पर भेजे थे रोवर, और अब तीसरा कौन हो गया?
तीसरा हो गया चाइना। चाइना का ये पहला मार्स मिशन था और इस मिशन का नाम था तियानवेन। तियानवेन असल में उसका अंतरिक्ष यान था, जैसे हमारा P S L V C twenty five नाम था, उनका नाम था तियानवेन, और मिशन का नाम भी वही है और जो यान है उसका नाम भी वही है। और इसी पी एस, इसी जो तियानवेन है, जो यान है, इसमें से ही एक रोवर निकलता है और उसका नाम है जुरोंग, जो मार्स की धरती पर फिर रिसर्च कर रहा है, ठीक है ना। तो ये हमने बात कर ली। इस प्रकार चीन तीसरा ऐसा देश हो गया है जो मंगल ग्रह पर उसने अपना रोवर उतार दिया है। तो चीन का मंगल मिशन नाम है तियानवेन, जुरोंग रोवर का नाम है। दूसरे ग्रह पर उतरने वाला चीन का पहला रोवर। खुद चीन के लिए भी बहुत बड़ी उपलब्धि है कि दूसरे ग्रह पर पहली बार उसने रोवर उतार दिया है और मंगल पर उतारने वाला वो तीसरा ऐसा देश बन गया है अमेरिका और सोवियत संघ के बाद, ठीक है ना। चलो, है ना, तो मैंने आपको भी बता दी। मैं आपको बता दूं नासा का भी एक मिशन है। नासा का एक मिशन है, अगर आपने सुना हो, मंगल ग्रह के लिए, जिसको हम लोग कहते हैं परसीवियरेंस। क्या बोलते हैं? परसीवियरेंस। तो परसीवियरेंस ये नासा का मिशन है। हमारा मिशन तो मैंने आपको बता दिया मंगलयान। अच्छा, यूएई का मिशन मैंने आपको कुछ दिन पहले मार्स के लिए बताया था, होप। क्या बताया था? होप मिशन, जो कि यूएई का मिशन था मार्स के लिए। चलिए नेक्स्ट बात करेंगे। नेक्स्ट बात देखें क्या है, हाल ही में चर्चा में रहा ऑपरेशन ऑक्टोपस किससे संबंधित है? तो जो ऑपरेशन ऑक्टोपस है वो असल में एनआईए का मिशन है, नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी और ईडी का मिशन है। मुख्य रूप से एनआईए का ये मिशन है। मैं आपको बता देता हूं, जो नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है उसने कहा कि एक संस्था है जिसका नाम है popular front of India PFI, और ये आतंकवादी गतिविधियों से जुड़ी है। ऐसा किसने कहा? एनआईए ने। और इसी वजह से आठ राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में जो पीएफआई के जहां जहां पर ब्रांचेस थे वहां पर रेड डाली गई। एक सौ सत्तर लोगों को गिरफ्तार किया गया अलग अलग आतंकवादी गतिविधियों से किसी ना किसी प्रकार जुड़े रहने को। तो मैं आपको यह भी बता दूं, फिर एनआईए ने यह कहा कि जैसे अलग अलग देशों से फंडिंग ले रहा था पीएफआई भारत में आतंकवादी गतिविधियों को बढ़ावा देने के लिए, ऐसा किसने कहा? एनआईए ने। तो एनआईए अन्य जांच एजेंसियों के साथ देश में कथित तौर पर आतंकी गतिविधियों का समर्थन करने के लिए ऑपरेशन ऑक्टोपस के तहत पीएफआई सदस्यों पर छापेमारी कर रही है, ठीक है ना। चलो ये हमने डिस्कस कर लिया, ऑपरेशन ऑक्टोपस चर्चा में रहा था। हाल ही में पर्यटन पर्व दो हज़ार बाईस पर्यटन महोत्सव जिसको कह रहे हैं उसका आयोजन कहां पर किया गया? तो इसका आयोजन मुंबई में किया गया। मैं आपको ये बात बता दूं, जो पर्यटन पर्व है असल में यहां पर क्या किया गया, मुंबई में अलग अलग राज्यों की जो कला है, जो संस्कृति है, जो शिल्प है, जो व्यंजन है, उसको रखा गया। अब इससे क्या होगा, इससे बढ़ावा मिलेगा टूरिज्म को। कैसे सर? देखो सिंपल सी बात है, अगर आप किसी मुंबई वासी को चखाओगे छत्तीसगढ़ का कोई प्यारा सा व्यंजन और फिर बस थोड़ा सा ही दोगे और खींच लोगे वापस, तो उसका मन करेगा अरे यार नहीं पूरा मिले, पूरा मिलेगा नहीं। तो पूरा नहीं मिलेगा तो एक उसमें अभिलाषा जागेगी कि यार छत्तीसगढ़ भी घूमना पड़ेगा, कुछ ना कुछ शानदार व्यंजन खाने को मिलेंगे। कुल मिला के अलग अलग राज्यों के व्यंजनों को, शिल्प को, कला संस्कृति का डिस्प्ले किया गया था।
ताकि लोग आकर्षित हो वहां पर जाने के लिए। खुद प्रधानमंत्री मोदी साहब ने इस बार ये बोला था कि हर भारतीय को 2022 तक 15 टूरिस्ट डेस्टिनेशन घूमनी चाहिए। हमने बोला पैसा कौन देगा मोदी जी, आप देंगे क्या पैसा? मोदी जी ने माइक बंद कर लिया और लोगों ने बोला वाह मोदी जी वाह। तो कुल मिला के मोदी जी ने ऐसा कहा था कि 15 टूरिस्ट डेस्टिनेशन घूमना। तो पर्यटन पर्व 2022 आजादी के अमृत महोत्सव का ये भाग है। आजादी का अमृत महोत्सव आपको मालूम है, हमने 75 वर्ष इस साल 15 अगस्त 2022 को 75 वर्ष आजादी के कंप्लीट कर लिए हैं और उसी के अंतर्गत ये भी टूरिज्म फेस्टिवल भी आयोजित हुआ। आयोजन 30 सितंबर से 2 अक्टूबर को मुंबई में हुआ। शुरुआत सीएम जो महाराष्ट्र के एकनाथ शिंदे और किशन रेड्डी जो भारत सरकार के संस्कृति मंत्री हैं उन दोनों के द्वारा की गई, लेकिन ये दोनों बातें काम की नहीं। मेन बात काम की कहां पर हुआ ऑर्गेनाइज, मुंबई में हुआ। ये तो एक्स्ट्रा फैक्ट आप लोगों के लिए मैं देता हूं। छत्रपति शिवाजी महाराज वास्तु संग्रहालय मुंबई में हम देखते हैं कि इसकी लोकेशन थी जहां पर यह टूरिज्म फेस्टिवल आयोजित किया गया। चलें, हाल ही में किसे वर्ष 2021 के लिए राष्ट्रीय लता मंगेशकर सम्मान प्रदान किया है? राष्ट्रीय लता मंगेशकर सम्मान मध्य प्रदेश सरकार देती है, भले राष्ट्रीय बोल रहे हैं लेकिन मध्य प्रदेश सरकार देती है। मैं आपको बता दूं, मध्य प्रदेश सरकार ने इस साल दो लता मंगेशकर सम्मान की घोषणा की है। एक साल 2013-14 के लिए घोषणा की है, किसको दिया गया? वो दिया गया है अलका याग्निक जी को। अब आप बोलोगे कि सर आपको मालूम है आप क्या बोल रहे हो? मेरे को बिल्कुल मालूम है मैं क्या बोल रहा हूं। 2013-14 का अलका याग्निक जी को दिया गया। अच्छा सर 2013-14, हाँ असल में 2013 में मध्य प्रदेश में चुनाव थे और मध्य प्रदेश सरकार इतना व्यस्त हो गई कि उस साल सम्मान नहीं दिया, ना 14 में 13 का दिया। तो ऐसी स्थिति में फिर उनको अभी याद आया 2022 में, ओहो हम तो भूल गए। ऐसी स्थिति में उन्होंने इतने पुराने साल के अब सम्मान दिए हैं अलका याग्निक जी को। अलका याग्निक जी ने भी बोला यार अब मैं क्या 2013-14 का सम्मान लेने आऊं, तो यहां से एमपी से अधिकारी गए और उनको मुंबई में सम्मान दे के आए। एमपी गजब है, सबसे अजब है। खैर अभी का आंसर क्या है कुमार शानू, क्योंकि क्वेश्चन आपसे 2013-14 तो पूछ नहीं रहा है। क्वेश्चन आपसे बोलता है कि लता मंगेशकर सम्मान 2021 किसको दिया गया, जो क्वेश्चन ने पूछा तो कुमार शानू को 21 का दिया गया। मैं फिर बोलता हूं, राष्ट्रीय लता मंगेशकर सम्मान मध्य प्रदेश सरकार द्वारा उन्नीस सौ चौरासी में स्थापित था। इसमें 2 लाख का प्राइज मनी दिया जाता है। कितना दिया जाता है? 2 लाख का प्राइज मनी दिया जाता है। फील्ड प्लेबैक सिंगिंग यानी पार्श्व गायन, क्योंकि Lata Mangeshkar ji playback singer light music दोनों में गाती थी, तो आपको मालूम है बड़ा शानदार गाती थी। इनको स्वर कोकिला, स्वर सम्राज्ञी भी बोला जाता है। इनका जन्म इंदौर में हुआ, मध्य प्रदेश का जो इंदौर है वहां पर इनका जन्म होता है और इनकी मृत्यु इसी साल 6 फरवरी 2022 को मुंबई में हुई है। और ये बहुत बड़ी सिंगर है, मुझे बताने की जरूरत नहीं है। इनको स्वर कोकिला, स्वर सम्राज्ञी भी बोलते हैं। अब ये कितनी बड़ी है इस बात से अंदेशा लगाओ कि इनको 2001 में भारत रत्न सम्मान मिला था, जो भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। तो 2001 में लता मंगेशकर जी को वो भी मिला था, ठीक है।
तो राष्ट्रीय लता मंगेशकर सम्मान 2001 में भारत रत्न, हाँ, राष्ट्रीय लता मंगेशकर सम्मान 1984 में, और ये हमने बात देख ली 2 लाख का इसमें प्राइज मनी दिया जाता है। और हमने ये भी बात कर ली 2021 का किसको मिला है, कुमार शानू का। 2020 का मिला था आनंद मिलिंद, आनंद मिलिंद की जो म्यूजिकल जोड़ी है, दो लोगों का नाम है आनंद मिलिंद, इनको मिला था। और 2013-14 को किसको मिला है, तो अलका याग्निक जी को मिला है। ये भी मैंने आपको पूरी बात बता दी। अगला देखो, विश्व हरित अर्थव्यवस्था शिखर सम्मेलन, बस लास्ट क्वेश्चन है, विश्व हरित अर्थव्यवस्था शिखर सम्मेलन का आयोजन कहां किया गया है? यह दुबई में किया गया है। जैसा उसका नाम है, ग्रीन और इकोनॉमी साथ साथ है, यानी यहां पर इस पर चर्चा हुई कि कैसे इकोनॉमी यानी अर्थव्यवस्था को आगे ले जाना है, बढ़ाना है, उद्योगों को बढ़ने देना है, लेकिन इस प्रकार कि पर्यावरण को कोई नुकसान ना हो। तो ये दुबई में आयोजित की गई है, आठवां संस्करण था, पर्यावरण को ध्यान में रखकर आर्थिक विकास करना। अच्छा, आप सब बच्चों के लिए आज क्वेश्चन ऑफ the day भी मौजूद है। क्वेश्चन ऑफ the day बड़ा शानदार क्वेश्चन होने वाला है, जिसके आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देने हैं, जो हमारे प्रीवियस कुछ वीडियोस का एक क्वेश्चन रहेगा। पिछली बार आप लोगों ने सही जवाब बांग्लादेश का दिया था, जो साउथ एशियन फुटबॉल फेडरेशन का जो एक एडिशन था वो किसने जीता, क्वेश्चन था हाल ही वाला, तो वो बांग्लादेश ने जीता है, बिल्कुल सही जवाब। इस बार भी आप लोग क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा, इससे आपकी तैयारी बहुत बेहतरीन हो जाएगी। चलो क्वेश्चन भी हम लोग देखते हैं, है ना, फिर मैं आपको पूरा रिवीजन भी करवाऊंगा। पहले हम लोग क्वेश्चन ऑफ the day देख लेते हैं। क्वेश्चन ऑफ the day क्या है, हाल ही में कौन नॉर्थ चैनल पार करने वाले एशिया के पहले पैरा स्विमर बन गए हैं? तो नॉर्थ चैनल मैंने बताया था, नॉर्थ चैनल स्कॉटलैंड और स्कॉटलैंड और नॉर्थ आयरलैंड, ये स्कॉटलैंड है, ये नॉर्थ आयरलैंड है, इनके बीच में ये जो पानी है इसको हमने क्या बोला था, नॉर्थ चैनल, और इसको किसने क्रॉस किया है ये क्वेश्चन है। ये पैरा स्विमर है यानी दिव्यांग स्विमर है जिनकी बात हो रही है, ये मध्य प्रदेश से संबंधित है, मैंने उस दिन भी बताया था। और ये पहले पैरा स्विमर है जिन्होंने इसको क्रॉस किया है, इनका पूरे दुनिया में ख्याति है। नरेंद्र मोदी साहब ने भी इनको कई बार सम्मान दिया। इनको टेंजिंग नॉर्गे एडवेंचर अवार्ड भी मिला है, ये बहुत बड़ी बात है, पहले दिव्यांग जिनको टेंजिंग नॉर्गे एडवेंचर अवार्ड मिला है। क्या इनका नाम भूला चौधरी, क्या इनका नाम जिया रॉय है, क्या इनका नाम रमेश सिंह है, क्या इनका नाम सत्येंद्र सिंह लोहिया है? तो इनमें से ही आपको बताना है कि सही जवाब क्या है, तो आप ऑप्शन जो भी सही लगे आप जरूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा। चलो अब हम लोग जल्दी से रिवाइज करें, तो जल्दी से हम लोग रिवाइज करते हैं। यहां पर देखो मैंने फोटो भी आपके लिए लगा दी है, तो ये वो व्यक्ति है जिनको मिला है, बस आपको इनका नाम बताना है ना कि इनका नाम क्या है। चलो भाई जल्दी से अब हम लोग देख लेते हैं कि हम लोग रिविजन कर रहे हैं कि जो जो हमने आज पढ़ा बस वो हम लोग कर लेते हैं। चलो भाई, तो हमने यहां से अपनी कहानी शुरू की। तो सबसे पहला क्वेश्चन हमने बोला दादा साहिब फाल्के पुरस्कार बावनवा किसको मिला? आशा पारेख जी को मिला है, आशा पारेख जी को मिला है। और दादा साहिब फाल्के भारतीय सिनेमा के पिता माने जाते हैं, ये भी हमने बात कर ली थी। चलो इनके बाद हमने नेक्स्ट क्वेश्चन देखा कि पोषक अनाज अवार्ड 2022 किसको मिला? छत्तीसगढ़ को मिला। इनने मोटे अनाजों को प्रमोट करने के लिए, उनको बढ़ावा देने के लिए बहुत अच्छा काम किया। अबोर्ड ऑफ the unicorn का स्मारक कहां पर? असम में है, है ना। तो जो गेंडों की सींग मिली है जो शिकारियों से, उन्हीं की उन सींगों को जला के जो राख मिली बनी उससे ही बनाया ही असम में काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान में।
कर्मचारी राज्य बीमा निगम के महानिदेशक कौन? राजेंद्र कुमार, है ना। तो हमने एसिक की भी बात कर ली थी, कानपुर में उन्नीस सौ बावन में स्थापित हुआ, लेकिन मुख्यालय नई दिल्ली में। Integrated cryogenic engine manufacturing facility कहां पर? तो ये बेंगलुरु में स्थापित हुई। और मैंने आपको बता दिया क्रायोजेनिक इंजन बनाना बहुत बड़ी बात है और भारत के पास भी अभी तकनीक हासिल हो गई, बहुत कम तापमान में क्रायोजेनिक इंजन काम करते हैं, माइनस वन फिफ्टी डिग्री या इससे भी कम। कदमा जैव विविधता पार्क कहां पर स्थापित किया टाटा स्टील ने? जमशेदपुर में। टाटा स्टील ने इसको इसलिए स्थापित किया है ताकि जो भी वो नुकसान पर्यावरण को वैसे अपने कामों से पहुंचाते तो यहां पे उसको बैलेंस किया जाए। नेक्स्ट बात करें, ऑपरेशन सदर्न रेडीनेस जो है उसमें मध्य उसने उसमें भारत ने क्या भेजा है? आईएनएस सुनैना। आईएनएस सुनैना भारत ने उसमें अपनी शिप भेजी है, आईएनएस सुनैना। ये भी हमने बात कर लिया। सीएमएफ, सीएमएफ कहां पर ऑर्गेनाइज हुआ? तो सेशल्स, जो ये जो एक देश है जो कि राजनीतिक रूप से अफ्रीका का हिस्सा है, तो यहां पर ये ऑर्गेनाइज हुआ था। चलो, सऊदी अरब के नए प्रधानमंत्री कौन है? तो एमबीएस मोहम्मद बिन सलमान है। और अगर बोले राजा कौन है तो सलमान बिन अब्दुल अजीज राजा है। चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ कौन है? तो लेफ्टिनेंट जनरल अनिल चौहान है। पहले कौन थे चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ? तो पहले थे जनरल बिपिन रावत साहब। नेक्स्ट बात पर आते हैं। नेक्स्ट देखो हमारा क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट था जनजातियों का विश्वकोश बनाने वाला सबसे पहला राज्य कौन है? ओडिशा है, है ना। और इन्होंने ये रिलीज किया जिससे जितना भी ज्ञान और परंपराएं जो जनजातियों की है उनको एक जगह पर कंपाइल रख ले। किस देश की Samantha Cristoforetti international space station की कमान संभालेंगी? इटली की है ये, और अंतर्राष्ट्रीय स्पेस स्टेशन 1998 में बनाया गया, यहाँ रिसर्च होती है। पहला सीएनजी टर्मिनल दुनिया का कहां पर? भावनगर गुजरात में। यहां पर सीएनजी गैस को लाया जाएगा, उसके बाद अलग अलग उद्योगों को पहुंचाया जाएगा। जयंती पटनायक का निधन हुआ, कौन थी? राजनेता थी। ये पहली अध्यक्ष राष्ट्रीय महिला आयोग की और लोकसभा की सदस्य भी रह चुकी है। राष्ट्रीय महिला आयोग आयोग 1992 में बना। जुरोंग रोवर मंगल ग्रह पर अरबों साल पहले आई बाढ़ के सबूत खोज लिया उसने। वो कौन से देश का जुरोंग रोवर? चीन का है। चीन का पहला मंगलयान मिशन, सॉरी चीन का पहला मंगल मिशन क्या कहलाता है? तो तियानवेन इसको बोलते हैं। ये अंतरिक्ष यान है और इसका ही रोवर जो इसमें से निकला जिसका नाम है जुरोंग, ये चीन पर गया। तो अब ये गया मार्स पर। तो अब दुनिया में ऐसे कितने दुनिया में ऐसे कितने देश हैं जिन्होंने अपना रोवर भेज दिया है मार्स पर? तीन हो गए, एक हो गया सोवियत संघ, एक अमेरिका और तीसरा हो गया आपका चीन। चलें, हाल ही में चर्चा मेरा ऑपरेशन ऑक्टोपस किससे संबंधित है? तो ये ईडी और एनआईए से संबंधित है, मेनली एनआईए से संबंधित है। पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया को यहां पर वहां पे इनके जो ब्रांचें थी पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया की, वहीं पर रेड डाली गई है। पर्यटन महोत्सव कहां पर आयोजित किया गया? मुंबई में आयोजित किया गया। अलग अलग राज्यों के शिल्प, कला, संस्कृति और व्यंजनों को यहाँ पे रखा गया था। नेक्स्ट, हाल ही में किसे वर्ष 2021 के लिए राष्ट्रीय लता मंगेशकर सम्मान दिया गया? 2021 के लिए पूछते हैं, इसलिए सही जवाब क्या है? कुमार शानू। और 13-14 का अलका याग्निक, और इसमें 2 लाख की प्राइज मनी दी जाती है। फिर विश्व हरित अर्थव्यवस्था शिखर सम्मेलन का आयोजन दुबई में किया गया। और क्वेश्चन ऑफ द डे भी मैंने बता दिया कौन से पहले पैरा स्विमर है जिन्होंने नॉर्थ चैनल को पार किया। चलो मुझे उम्मीद है कि आज की क्लास आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा क्लास कैसी लगी है। निश्चित रूप से अगर कोई इंप्रूवमेंट, कोई फीडबैक, कोई सजेशन हो तब भी ज़रूर बताइएगा। हम लोग निरंतर रूप से तत्पर हैं अपनी कमियों को सुधारने के लिए। मुझे उम्मीद है आपको क्लास अच्छी लगी होगी। अब आप सभी बच्चे जा सकते हैं, क्वेश्चन ऑफ द डे का जवाब ज़रूर दीजिएगा, उससे आपकी तैयारी और स्ट्रांग होगी और सशक्त होगी और रिविजन भी होता जाएगा और हम भी मोटिवेटेड होते हैं कि देखो टू वे इंटरेक्शन चल रहा है। आप सभी बच्चे जा सकते हो। Okay, bye bye, thank you, tata, see you again.